Hello and welcome friends, एक बाद फिर से स्वागत है आपका Microsoft Excel सीखने की स्रीज में आज की ये वीडियो भी होने वाली है काफी खास, क्योंकि एक छोटे से इस वीडियो में बताऊंगा आपको बहुत important चीज़ तो चलिए आज ये समझते हैं कि आज की वो important चीज़ है क्या माली के इस टेवल में इस पूरे टेवल को आपको shortcut key की मदद से select करना है अब ये ध्यान रखेगा कि पूरा table ही select होना चाहिए तो अगर आप ये कहेंगे कि cursor को कहीं भी रखते हुए control A प्रेस कर दीजे तो ये पूरा sheet select हो जाएगा तो इसलिए आपको table में कहीं पर भी click करना है और control A प्रेस करना है तो ये table select हो जाती है दूसरी shortcut की क्या है दूसरी shortcut की ये है कि आप इसका print preview देखना चाहते है तो print preview के लिए अगर आप यहाँ पर आते हैं यहाँ पर देख सकते हैं इसकी print preview clear है तो अमीद करता हूँ बात समझ में आई होगी